देखेंगे सीधे समानुपात से संबंधित कुछ और उदाहरण। एक विधि के अंतर्गत 15 बिस्कुट बनाने के लिए दी गई सामग्री आवश्यक है। यदि मीना को 400 बिस्कुट बनाने होंगे तो आवश्यक सामग्री की मात्रा ज्ञात कीजिए। 15 बिस्कुट बनाने के लिए आवश्यक सामग्री 105 ग्राम मक्खन 90 ग्राम आटा 75 ग्राम पीसी हुई चीनी 30 ग्राम चॉकलेट। यहाँ हमें 15 बिस्कुट बनाने के लिए आवश्यक सामग्री दी गई है। जिस अनुपात में बिस्कुट की संख्या बढ़ेगी, उसी अनुपात यानी प्रपोर्शन में आवश्यक सामग्री की मात्रा भी बढ़ेगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि बिस्कुट की संख्या और सामग्री की मात्रा में सीधा समानुपात यानी डायरेक्ट प्रपोर्शन है। चलिए 400 बिस्कुट बनाने के लिए आवश्यक सामग्री ज्ञात करें। बिस्कुट की संख्या और मक्खन की मात्रा में संबंध हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं। मान लीजिए 400 बिस्कुट बनाने के लिए मक्खन की आवश्यक मात्रा Y1 है। चूँकि बिस्कुट की संख्या और मक्खन की आवश्यक मात्रा में सीधा समानुपात है, इसलिए पंद्रह बटे एक सौ पाँच बराबर चार सौ बटे वाई वन। इसलिए मक्खन की मात्रा यानी Y1 बराबर चार सौ गुणा एक सौ पाँच बटे पंद्रह बराबर दो हज़ार आठ सौ ग्राम बराबर दो दशमलव आठ किलोग्राम है। बिस्कुट की संख्या और आटे की मात्रा में संबंध हम इस प्रकार दर्शा सकते हैं। अब मान लीजिए 400 बिस्कुट बनाने के लिए आटे की आवश्यक मात्रा Y2 है। चूँकि बिस्कुट की संख्या और आटे की मात्रा में सीधा समानुपात है, इसलिए पंद्रह बटे नब्बे बराबर चार सौ बटे वाई टू। इसलिए आटे की मात्रा यानी Y2 बराबर चार सौ गुणा नब्बे बटे पंद्रह बराबर दो हज़ार चार सौ ग्राम या दो दशमलव चार किलोग्राम है। इसी तरह अब आप वीडियो रोककर पीसी हुई चीनी और चॉकलेट की मात्रा ज्ञात कीजिए।
आपको 400 बिस्कुट बनाने के लिए पीसी हुई चीनी की मात्रा 2 किलोग्राम तथा चॉकलेट की मात्रा 0.8 किलोग्राम प्राप्त होगी। इस तरह मीना को 400 बिस्कुट बनाने के लिए इस प्रकार सामग्री आवश्यक होगी। चलिए अगला उदाहरण देखें। यहाँ दिए हुए मानचित्र में आकाश द्वारा तय की गई दूरी दर्शाई गई है। यदि वह हर रोज 360 कदमों में 300 मीटर दूरी तय करता है तो ज्ञात कीजिए कि यहाँ वह अपने प्रारंभिक स्थान से अंतिम स्थान तक पहुँचने के लिए कितने कदम चला होगा। यहाँ तय की गई कुल दूरी है 14 मीटर धन 45 मीटर धन 18 मीटर धन 15 मीटर धन 13 मीटर बराबर 105 मीटर। दी स्थिति को हम इस प्रकार सारणी में दर्शा सकते हैं, जहां x 105 metre दूरी तय करने के लिए आवश्यक कदमों की संख्या निरूपित करता है। हम जानते हैं कि जिस अनुपात से तय की गई दूरी बढ़ेगी, उसी अनुपात में कदमों की संख्या भी बढ़ेगी। इसलिए यहाँ दूरी और कदमों की संख्या में सीधा समानुपात है। इसलिए हम कह सकते हैं कि 360 बटे तीन सौ बराबर x बटे एक सौ पाँच, यानी कि x बराबर तीन सौ साठ बटे तीन सौ गुणा एक सौ पाँच बराबर एक सौ छब्बीस कदम। इसलिए आकाश अपने प्रारंभिक स्थान से अंतिम स्थान तक पहुंचने के लिए 126 कदम चला होगा। इन उदाहरणों से आपकी सीधे समानुपात की समझ बन गई होगी। आज हमने देखे सीधे समानुपात से संबंधित कुछ और उदाहरण।